Good morning to all of you. Welcome to Geet Chemistry. In this video we will discuss about polarity of bonds. Polarity of bond हमारे पास में होता क्या है, जिसके अंदर हम dipolemoment की वैल्यू बात करते हैं कि dipolemoment की वैल्यू कुछ ना कुछ वैल्यू होगी या dipolemoment की वैल्यू जीरो होती है। किस बेस पर हम dipolemoment को निकालते हैं, ये हम polarity of bond के अंदर पढ़ने वाले हैं। और हमारे पास में बॉन्ड भी डिफरेंट टाइप के होते हैं, कोवलेंट बॉन्ड भी बनते हैं, आयनिक बॉन्ड भी बनते हैं, या हमारे पास नोबल गैसेस के अंदर कोई बॉन्ड भी नहीं बनता है। First point, the existence of 100% ionic और covalent bond present in a ideal situation. In reality no bond और compound in either completely covalent और आयनिक। हम बोल सकते हैं कोई भी बॉन्ड कंप्लीटली कोवलेंट नहीं होता, कोई भी बॉन्ड कंप्लीटली आयनिक नहीं होता। Even in case of covalent bond between two hydrogen atom there are some ionic character. जो हम ये बोलते हैं कि एच टू तो हमारे पास में क्या है, कोवलेंट है, और एच सी एल हमारे पास में क्या है, आयनिक है। एच टू हमारे पास कोवलेंट है बट इसके अंदर कुछ ना कुछ करेक्टर किसका होता है, आयनिक का भी होता है। और एच सी एल हमारे पास में आयनिक है, इसके अंदर कुछ ना कुछ करेक्टर किसका होता है, कोवलेंट का भी होता है। It means हम प्रॉपरली नहीं बोल सकते कि हमारे पास H two O two C L two के अंदर कोवलेंट बॉन्ड ही है, इनके अंदर आयनिक बॉन्ड भी होते हैं। कुछ परसेंटेज आयनिक बॉन्ड होते हैं बट मेजर क्या होता है, कोवलेंट बॉन्ड होता है। अब बात करते हैं polarity की, polarity ऑफ बॉन्ड की, और कैसे polarity ऑफ बॉन्ड हमारे पास में काम करती है। अब सिंपल पॉइंट हमारे पास में होता क्या है, अगर हम एक नॉर्मल एग्जांपल से बात लेके चलें कि हमारे पास में एक्स टू कोई भी एक मॉलिक्यूल है, एक्स टू मॉलिक्यूल है, ये लीनियर है, एक्स और एक्स के बीच में क्या है, बॉन्ड है। अब जो एक्स और एक्स के बीच में बॉन्ड बनाया है, इस बॉन्ड का ये क्या है, मिडल पॉइंट है। अब इस जो मिडल पॉइंट होता है इससे हम 180 डिग्री पर चलते हैं और 180 डिग्री पर सेम डिस्टेंस पे एक्स मिलता है और same another side same distance पे क्या मिलता है, सेकंड एक्स मिलता है। अगर ये 180 डिग्री के ऊपर चलने के बाद दोनों एटम सेम मिलते हैं तो उसके dipolemoment की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। dipolemoment को म्यू से डिनोट करते हैं और उसके dipolemoment की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। इट मीन्स 180 बॉन्ड के मिडल से 180 डिग्री के ऊपर चलने के बाद में लेफ्ट राइट अबो या बिलो कहीं भी आप चलते हो तो अगर आपको सेम मॉलिक्यूल मिल, सेम एटम मिलता है तो आपके dipolemoment की वैल्यू क्या रहती है, जीरो रहती है। अब हमने चेक कर लिया। अब एग्जाम्पल की बात करते हैं एच टू। एच टू आपको पता है ऐसे लिखा जाता है। अगर इस पॉइंट से चलें, इधर चलते हैं और इधर चलते हैं, दोनों साइड आपके पास में हाइड्रोजन मिलती है, और अगर दोनों साइड हाइड्रोजन मिलती है, सेम एटम मिल रहा है, तो dipolemoment की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। अब एच सी एल की बात कर लेते हैं।
H C L, H C L को भी हम ऐसे लिखते हैं। अब ये मिडल है, अगर हम यहाँ पे चलते हैं तो हमें हाइड्रोजन मिलती है, बट अगर हम अनदर साइड चलते तो हमें क्या मिलती है, क्लोरीन मिलती है। क्या ये दोनों एटम सेम है? नहीं है। और अगर दोनों एटम सेम नहीं है तो dipolemoment is not equal to zero. वहाँ पे dipolemoment की कोई ना कोई वैल्यू होती है, कभी भी जीरो के इक्वल नहीं होता है। 180 से सेम डिस्टेंस पे चलने के बाद अगर सेम मॉलिक्यूल मिलता है तो जीरो होता है, वरना dipolemoment की कोई ना कोई वैल्यू होती है। क्लियर है? उसके बाद बात करते हैं, लेट अस सपोज हमारे पास में P T C L four है, स्केयर प्लेनर बनाता है, P T C L C L C L C L. Central atom कौन है? पी टी है। पी टी से 180 पे चले सी एल मिलता है, पी टी से 180 पे चले सी एल मिलता है। इट मीन्स यहाँ तो dipolemoment क्या है, जीरो है। पी टी से सी एल पे चले सी एल मिलता है, पी टी से दूसरी साइड चले क्या मिलता है, सी एल मिलता है। यहाँ पे dipolemoment क्या है, जीरो है। इट मीन्स पी टी से हम कहीं भी सेम 180 डिग्री पर चलते हैं तो हमें क्या मिलता है, सेम ही एनवायरनमेंट मिलता है। इट मीन्स PtCl4 के अंदर भी dipolemoment की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। उसके बाद वाटर के मॉलिक्यूल की बात करें, वाटर का मॉलिक्यूल ऐसे लिखा जाता है, यहाँ पे दो लोन पेयर होते हैं। अब ये देखो, ये ऑक्सीजन सेंट्रल एटम है, ऑक्सीजन से इधर चलते हैं हाइड्रोजन मिलती है। सेम 180 पे चले, क्या हाइड्रोजन मिली? नहीं मिली। क्या मिलते हैं, लोन पेयर मिलते हैं। और अगर ऊपर जाने के बाद लोन पेयर मिलते हैं, यहाँ पे हाइड्रोजन मिलती, दोनों चीज़ें सेम नहीं है। सेम नहीं है तो dipolemoment की वैल्यू भी क्या है, जीरो तो नहीं है। सेकंड चेक करते हैं, यहाँ पे 180 इधर से लेके चलते हैं, यहाँ पे हाइड्रोजन और यहाँ पे भी क्या है, लोन पेयर है। ये भी दोनों चीज़ें सेम नहीं है कि ऑक्सीजन से 180 पे चलते हैं, एक साइड तो हाइड्रोजन मिलती है और सेकंड साइड लोन पेयर मिलते हैं। इट मीन्स ये टर्म भी आपके पास में क्या है, सेम नहीं है। और सेम नहीं है तो हम क्या बोल देंगे कि dipolemoment is not equal to zero, कि dipolemoment की कोई ना कोई वैल्यू होती है, ये जीरो के इक्वल नहीं होता है। इट मीन्स ओवरऑल हम क्या बोल सकते हैं dipolemoment को देखने के लिए, किसी सेंट्रल एटम के अराउंड, किसी सेंट्रल एटम के around all surrounding atom same होते हैं तो dipolemoment की वैल्यू जीरो होती है। अगर कोई लोन पेयर प्रेजेंट है या आपके पास में अनदर एटम प्रेजेंट है तो dipolemoment की कोई ना कोई वैल्यू होती है। सेंट्रल एटम के around all atoms are same, then we can say that dipolemoment is equal to 0. If one atom is different या any lone pair is present on the central atom, then here is some value of the dipolemoment, that is called polarity of atoms.
नेक्स्ट एक बी एफ थ्री के मॉलिक्यूल की बात कर लेते हैं। B F three, B F three कैसे बनता है? ट्रायंगुलर शेप में बनता है, लाइक ए ट्रायंगल हमारे पास में क्या बनता है, बी एफ थ्री मिलता है। अब देखो यहाँ से वन एट्टी पे चलते हैं, यहाँ से नाइन्टी पे चल, वन एट्टी पे चलते हैं, फ्लोरीन मिलता है, बट यहाँ पे तो नहीं है, यहाँ पे मिलता है यहाँ पे नहीं, और यहाँ पे मिलता है यहाँ पे नहीं। अब फिजिक्स के अंदर हम एक रिजल्टेंट का रूल पढ़ते हैं, फिजिक्स के अंदर हम एक रिजल्टेंट का रूल पढ़ते हैं, और उस रिजल्टेंट के अकॉर्डिंग आप क्या बोलते हो कि जो बोरोन है इसके अराउंड लगने वाले तीनों एटम तो क्या हैं, सेम हैं, बट वन एट्टी पे हमने सेम एटम नहीं मिल रहे, और सेम नहीं मिलते तो हम ये बोल लेंगे कि dipolemoment तो जीरो होना चाहिए। बट इसमें क्या बोला जाएगा कि यहाँ पे एक रिजल्टेंट बनता है, इन दोनों का रिजल्टेंट किसके बीच में बनेगा, इन दोनों फ्लोरीन का रिजल्टेंट, इन दोनों फ्लोरीन का रिजल्टेंट यहाँ पे बनता है। हम फिजिक्स में पढ़ते हैं कि इन दोनों का रिजल्टेंट यहाँ पे बनता है, और ये दोनों क्या है, फ्लोरीन है, और इसका रिजल्टेंट अगर यहाँ पे म-, मिलता है तो यहाँ पे क्या है, फ्लोरीन है, वो तो हम क्या बोलेंगे कि हमारे पास dipolemoment की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, क्योंकि रिजल्टेंट के बाद भी क्या मिलता है, फ्लोरीन ही मिलता है। और अगर होता है यहाँ पे कि यहाँ पे बोरोन है, यहाँ पे फ्लोरीन है, यहाँ पे फ्लोरीन और यहाँ पे होता हाइड्रोजन, इन दोनों का रिजल्टेंट यहाँ पे जाके बनता, बट यहाँ पे तो फ्लोरीन थे और यहाँ पे क्या है, हाइड्रोजन है, सेम चीज़ प्रेजेंट नहीं है और सेम नहीं है तो dipolemoment is not equal to zero. Clear है? आई होप सो आपको बहुत अच्छे से समझ आया होगा ये। अब कुछ टर्म्स हैं जो हम चेक कर लेते हैं। फर्स्ट हमारे पास में the smaller size of the cation and larger size of the anion greater the covalent character in ionic bond. बिल्कुल क्लियर है चीज़ें। अब देखो कटायन तो हमारे पास में क्या है, यहाँ पे बात कर लेते हैं, यहाँ पे भी बात कर लेते हैं, आप चेक कर सकते हो। First point, resultant dipolemoment N F three के अंदर हमारे पास में dipolemoment की वैल्यू क्या होती है, ज़्यादा होती है as compare to N F three, क्योंकि इनके अंदर सिमिलर साइज हो जाता है और जो सिमिलर साइज होता है वहाँ पे कोवलेंट बॉन्ड भी क्या हो जाते हैं, वीक हो जाते हैं, क्योंकि सा-, सॉरी स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं। आपके पास में साइज क्या है, सिमिलर है, दोनों के बीच में स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग होती है, एक का साइज बड़ा एक का साइज कम है तो बॉन्डिंग क्या हो जाती है, लूज हो जाती है, एक बड़ा एक छोटा है, उनकी थिंकिंग भी मैच नहीं करती एक साथ में। इट मीन्स क्या बोलते हैं कि जो सेम साइज के होते हैं उनके बीच में बॉन्डिंग क्या रहती है, बेस्ट रहती है। The greater charge on the cation greater covalent character in the ionic bond. बिल्कुल जितना ज़्यादा चार्ज होता है उनका उतना ही ज़्यादा क्या होता है, कोवलेंट करेक्टर होता है आयनिक बॉन्ड के अंदर। The cation of the same size और charge is one electronic configuration is N S N minus one D raise to power zero N S zero is typical transition. हमारे पास ट्रांजिशन मेटल कौन सी होती है, First point, transition metal हमारे पास में होती है N minus one D, one two ten और एन एस की वैल्यू होती है जीरो टू टू। ये हमारे पास में क्या होती हैं, ट्रांजिशन मेटल होती हैं, जो हम किसके अंदर पढ़ते हैं, कोऑर्डिनेशन chemistry के अंदर पढ़ते हैं। इनके अंदर भी पोलराइजेशन होती है, इनकी भी dipolemoment की वैल्यू निकाली जाती है और इनके dipolemoment की वैल्यू हम निकालते हैं इसके नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन से। यहाँ पे तो हम dipolemoment रिजल्टेंट की वैल्यू से निकालते हैं, या नंबर ऑफ एटम्स अगर सेम होते हैं, जितने 180 डिग्री पे जो सेम चीज़ें मिलती है उसके अकॉर्डिंग हम वैल्यू को निकालते हैं। बट जो हमारे पास में ट्रांजिशन मेटल होती है, जो डी ब्लॉक की मेटल होती है, ये डी ब्लॉक की मेटल को पढ़ने के लिए हम क्या करते हैं, उसके लास्ट सेल में जितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, उसके अकॉर्डिंग उसका dipolemoment निकालते हैं। लाइक एज अगर कोई डी वन में है तो हम dipolemoment की वैल्यू बोलते हैं 1.73, बोर मैग्नेटोन बी एम लगाते हैं, बोर मैग्नेटोन बोलते हैं। इट मीन्स जो ट्रांजिशन मेटल है उनका मैग्नेटिक मोमेंट निकालने के लिए हमारे पास में फॉर्मूला होता है, जिसको हम पढ़ते हैं कोऑर्डिनेशन chemistry के अंदर। आई होप सो आपको polarity ऑफ बॉन्ड बहुत अच्छे से क्लियर हुआ हुआ। नेक्स्ट क्लास के अंदर हम पढ़ने वाले हैं valence shell electron pair repulsion theory. सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट थ्योरी है ये, जो ट्वेल्थ में भी काम आती है, valence shell electron pair repulsion theory, V S E P E R.